Hello everyone, welcome to my channel. So आज हम बनाने वाले हैं बहुत लजीज chicken kharda, या फिर हम इसे chicken Thechha भी बोलते हैं। सो, जल्दी से हम इसे बना लेते हैं। सबसे पहले हमें मैरिनेशन करना होगा। तो मैरिनेशन के लिए हमने लिया है एक किलो चिकन। इसमें दो से तीन बड़े चमचे हमने लहसुन अदरक की पेस्ट डाली है, दो से तीन बड़े चमचे मटन मसाला पाउडर, दस से बारह हरी मिर्च हमने बारीक करी हुई है। फिर इसमें हमें तीन बड़े चमचे धना पाउडर डालना है, तीन बड़े चमचे इसमें हमें दही भी ऐड करनी है। अच्छा थोड़ा खट्टापन भी आना चाहिए, इसलिए हमें दही ऐड करनी है इसमें। फिर हम इसमें पुदीना, कोथिंबीर और लहसुन को बारीक करके इसमें डाल देंगे और इसमें हम फिर अच्छे से स्वादानुसार नमक डाल के इसको मिक्स कर लेंगे और फिर एक घंटे के लिए हम इसे मैरिनेशन के लिए रख देंगे। आप चाहे तो आपको अगर जल्दी होगी तो आप पंद्रह मिनट भी रख सकते हैं, बट अगर ज़्यादा टेस्ट चाहिए तो एक घंटे के लिए अगर आपने रखा तो बहुत ज़्यादा टेस्ट आ जाएगी और बहुत टेस्टी भी लगेगा ये। एक घंटा हो चुका है। अब हम कढ़ाई लेंगे, उसमें दो से तीन चम्मच हम तेल डालेंगे और फिर उसमें हमें खड़ा मसाला डालना है, वो भी मोटा कुटा हुआ खड़ा मसाला डालेंगे हम। और उसमें हम एक चम्मच लहसुन अदरक की पेस्ट डालकर हम इसको अच्छे से पका लेंगे। फिर उसमें हमें प्याज डालना है, अच्छा बारीक कटा हुआ प्याज डालेंगे इसमें और इसको अच्छे से हिलाते रहेंगे। इसका अच्छा अरोमा आना चाहिए। अब इसमें हमें आधा चम्मच हल्दी डालनी है और इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। आप चाहे तो फिर इसमें अगर आपको और थोड़ा स्पाइसी चाहिए तो इसमें आप थोड़ा लाल मिर्च भी डाल सकते हैं, नहीं तो आप कम्प्लीटली स्किप कर लीजिए। अब इसमें हमें जो मैरिनेशन किया हुआ जो चिकन था ये सब डाल देना है और इसको फिर से एक बार मिक्स कर लेना है। अच्छे से मिक्स हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे एक क्यूब बटर और इसको ढक्कन लगा कर पंद्रह से बीस मिनट ऐसे ही कुक होने देंगे। इसमें हमने पानी नहीं डाला है, ऐसे ही कुक होने देना है। देख लीजिए अभी पंद्रह बीस मिनट हो चुके हैं और ये कुक हो चुका है अच्छे से, मतलब ये सेवेंटी परसेंट ये कुक हो चुका है। अब और हमें थोड़ा कुक करना होगा तो फिर इसमें हम और थोड़ा पानी डालेंगे।
पहले जो बाउल था जिसमें हमने चिकन मैरिनेट किया था उसका थोड़ा मसाला था लगे हुआ, तो उसमें ही पानी डाल के हमें अच्छे से वो पूरा निकाल देना है मसाला और इसमें डाल देना है। अगर आपको चाहिए, सूखा ही चाहिए आपको, तो फिर आप इसमें थोड़ा पानी डाल के ही कुक कर लेना, क्योंकि ये ऑलरेडी सेवेंटी परसेंट कुक हो चुका है, तो थोड़ा पानी से ही ये कुक हो जाएगा। अब हमें इसमें स्वादानुसार नमक डालना है। ध्यान में रखना, पहले भी हमें मैरिनेशन के वक्त नमक डाला था, तो इस बार अंदाजे से नमक डाल देना। फिर हम इसे ढककर पाँच मिनट तक कुक होने देंगे और इसमें डालेंगे अच्छी खासी कोथिंबीर। बहुत स्वाद आता है कोथिंबीर से, तो कोथिंबीर स्किप मत करना। फिर हम और इसको चार मिनट ढककर कुक होने देंगे और हो गई है हमारी chicken kharda की recipe रेडी। आप chicken Thechha बोलो या खरडा बोलो, बहुत स्वाद है इसमें। ज़रूर ट्राई करना और कमेंट में ज़रूर बताना आपको ये recipe कैसी लगी है। फिर मिलते हैं हम अब अगले व्लॉग में नई recipe के साथ। तब तक के लिए आप लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कीजिए। Bye bye.